हे प्रभु, हे हरिनाम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? इकोसिस्टम में ज्वाइन करने वाले कुल फाउंडर और यूजर की संख्या चौंतीस लाख पंचानवे हज़ार छः सौ छप्पन हो गया। और यदि हम चौंतीस लाख पंचानवे हज़ार छः सौ छप्पन यूजर में से, तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि नवंबर 2022 में इकोसिस्टम वेब पोर्टल को क्रिएट किया गया था और उसे लॉन्च किया गया था। उसके बाद इकोसिस्टम वेब पोर्टल को O founder dot net web portal से लिंक किया गया और वहां से सभी फाउंडर को इकोसिस्टम में अपना अकाउंट क्रिएट करने के लिए कहा गया। और ओ फाउंडर डॉट नेट में चौदह लाख से अधिक फाउंडर हैं और उन फाउंडर को इकोसिस्टम में शिफ्ट होने में काफ़ी समय लग गया। और एक बात जानकर आपको हैरान होगा कि अभी भी कुछ गिने हुए फाउंडर अकाउंट हैं जिसे इकोसिस्टम में शिफ्ट नहीं किया गया है। और इससे यही पता चलता है कि जो अकाउंट अभी भी इकोसिस्टम में शिफ्ट नहीं हुआ है वह खोया हुआ अकाउंट है। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि इकोसिस्टम में कुल यूजर की संख्या कितनी है और हर महीने इकोसिस्टम में कितने यूजर ज्वाइन कर रहे हैं। एक अक्टूबर 2023 तक इकोसिस्टम में कुल यूजर की संख्या बत्तीस लाख तीस हज़ार दो सौ पैंसठ था और यह संख्या फाउंडर और यूजर दोनों को मिलाकर के काउंट किया गया है। वहीं ओ फाउंडर डॉट नेट में कुल फाउंडर्स की संख्या चौदह लाख सत्ताईस हज़ार चार सौ तिरासी है। वहीं एक नवंबर 2023 तक इकोसिस्टम में कुल फाउंडर्स और यूजर की संख्या तैंतीस लाख बारह हज़ार छः सौ उनचास था, यानी अक्टूबर महीने 2023 में कुल बिरासी हज़ार तीन सौ चौरासी यूजर्स ने इकोसिस्टम में ज्वाइन किया था। वहीं इकोसिस्टम में एक December 2023 तक ज्वाइन करने वाले कुल फाउंडर और यूजर की संख्या चौंतीस लाख आठ हज़ार तीन सौ उनचालीस था, यानी नवंबर महीने 2023 में कुल पंचानवे हज़ार छः सौ नब्बे यूजर ने ज्वाइन किया था। वहीं आज 1 जनवरी 2024 तक इकोसिस्टम में ज्वाइन करने वाले कुल फाउंडर्स और यूजर की संख्या चौंतीस लाख पंचानवे हज़ार छः सौ छप्पन है, यानी December महीने में कुल सतासी हज़ार तीन सौ सत्रह यूजर ने इकोसिस्टम में अपना अकाउंट क्रिएट किया, इकोसिस्टम को ज्वाइन किया है। यानी अभी इकोसिस्टम में कुल चौंतीस लाख पंचानवे हज़ार छः सौ छप्पन फाउंडर और यूजर ज्वाइन कर चुके हैं। फाउंडर्स की संख्या तो फिक्स है, वहीं यूजर की संख्या बढ़ता जा रहा है। और यदि हम चौंतीस लाख पंचानवे हज़ार छः सौ छप्पन यूजर में से चौदह लाख सत्ताईस हज़ार चार सौ तिरासी फाउंडर को माइनस करते हैं तो कुल यूजर की संख्या बीस लाख अड़सठ हज़ार एक सौ तिहत्तर होता है। यानी अभी इकोसिस्टम में ज्वाइन करने वाले सिर्फ यूजर की कुल संख्या बीस लाख अड़सठ हज़ार एक सौ तिहत्तर है। इससे आप समझ सकते हैं कि इकोसिस्टम में ज्वाइन करने वाले यूजर की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहा है। उम्मीद करता हूं इस वीडियो में दी गई जानकारी को अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इस वीडियो से संबंधित यदि आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे comment में पूछ सकते हैं। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।